हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको Kindergarten से 12th class तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। तो जैसा कि हम कक्षा सातवीं संस्कृत में अपना संवादः नाम का जो पाठ है उसको पढ़ रहे हैं और उसके भी दो वीडियोस बन चुके हैं जिसमें एक से लेके दस तक के, एक से पाँच और पाँच छः से दस, इस प्रकार के पाँच पाँच करके हमने दो बार आपको वीडियो बना दिए हैं संवाद के। अब हम चलते हैं आपका ग्यारहवीं से पंद्रहवां, पंद्रह है इसमें टोटल अपने संवाद के टॉपिक, जिसमें से दस हो चुके हैं और ग्यारहवीं से अब हम शुरू करते हैं संवाद में। जैसा कि हमने आपको बताया है, दो वीडियोस में करवा चुके हैं कि इसमें हमें कर्ता देखना है, कर्ता के अनुसार क्रिया लगानी है और शब्दों में जो भी पहले सबसे पहले क्या करना है, मंजूषा देखना है, मंजूषा के शब्दों में विभक्तियों को ढूंढ के उनका अर्थ लगाना है और अगर धातु है तो धातु को भी हम पहचान लेंगे कि भाई ये जो धातु है वो किस कर्ता के लिए आनी है, किस पुरुष की लगी हुई है, किस वचन की है, ठीक है, उसके अनुसार हम उसी पुरुष वचन के कर्ता के अनुसार उसको लगा देंगे, ठीक है। तो इस तरह से क्योंकि वाक्यों की पूर्ति करनी रहती है, संवाद का मतलब ही होता है अपना बातचीत, है ना, बातचीत करना। तो एक प्रश्न पूछेगा, दूसरा उत्तर देगा, तो प्रश्न पूछने वाला ज्यादातर मध्यम पुरुष और प्रथम पुरुष की क्रियाओं का प्रयोग करता है और जो उत्तर देने वाला होता है वो किसकी क्रियाओं का प्रयोग करता है, वो करता है उत्तम पुरुष की क्रियाओं के लिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ लिखा है जैसे पृच्छसि, तो पूछती हो, पृच्छसि सी लगा हुआ है तो यहाँ पे क्या अर्थ निकलना है, मध्यम पुरुष की ये क्रिया है। अब ध्यान कीजिए, अब हम इसमें क्या करेंगे, आपको क्रियाएं लिखते जाएंगे यहाँ पे कि जो धातु है वो कौन से पुरुष की है, ये सी कहाँ आता है, किसी भी धातु में सी कब लगाया जाता है, लट लकार में, लट लकार में मध्यम पुरुष और एक वचन की क्रिया में। अर्थ क्या निकल, निकल निकलता है इसका कि पूछता, पूछते हो, पूछती हो, इस प्रकार का अर्थ निकलेगा, है ना, तुम पूछते हो या तुम पूछती हो। अनिवार्याणि यानी अनिवार्य, श्वेत वस्त्राणि यानी सफेद कपड़े, धावन प्रतियोगिता यही, धावन यानी दौड़ना, प्रतियोगिता यही लगा हुआ है, के लिए का अर्थ निकल रहा है, चतुर्थी विभक्ति है। देखिए प्रतियोगिता बड़े आ की मात्रा से अंत हो रहा है शब्द, आकारांत शब्द है, आकारांत शब्दों में यही कहाँ लगता है, चतुर्थी विभक्ति में लगता है, जो के लिए का अर्थ जोड़ देता है, यानी दौड़ प्रतियोगिता के लिए, ठीक है। गमिष्यामि यानी जाऊंगा। अब देखिए गमिष्यामि, मी कह रहा है कि उत्तम पुरुष के कर्ता के लिए क्रिया आएगी। आमी आवह आमा, आमी किसके लिए आता है, उत्तम पुरुष के लिए, और स्या कह रहा है कि भविष्य काल की बात हो रही होगी, यानी लिट लकार की बात होगी उसमें, यानी भविष्यकाल की बात होगी, और उत्तम पुरुष का कर्ता होगा। उत्तम पुरुष का एक वचन का कर्ता केवल अहम ही होता है, उसके अलावा कोई होता नहीं है। अहम के साथ में गमिष्यामि लग जाएगी। और यहाँ पे पृच्छसि है तो सी हमेशा सिर्फ त्वम के लिए ही आता है, त्वम के साथ सी आता है, आमी अहम के साथ आता है, ध्यान कर लीजिए। चलिए, तो यहाँ माता और पुत्र का आपस में संवाद हो रहा है, बातचीत हो रही है, तो जिसमें कि वो क्या कह रही हैं, पुत्र कहता है मातः मातः, यानी माता माता, हे मम्मी, आ, मम्मी कह देते हैं, माँ कह देते हैं, जो भी जिसको अच्छा लगता है वो कह देते हैं। तो माता कहती है किम अस्ति, क्या है? पुत्र कहेगा किम मम, क्या मेरी प्रक्ष, कहते हैं प्रक्षालितानी, क्या धुल गई है, क्या क्या किम मम, क्या मेरी प्रक्षालितामी, क्या मेरे धुल गए हैं। अब क्या धुल गए हैं बताइए? प्रक्षालितानी, प्रक्षाल का अर्थ होता है धोना, प्रक्षालितानी तो क्या श्वेत वस्त्राणी, क्या धुले होने की बात होगी, अनिवार्य धुले की होगी, धावन प्रतियोगिता धोने की होगी, जाने की होगी, पूछने की होगी, तो श्वेत वस्त्रों की होगी भाई, सफेद कपड़े, श्वेत यानी सफेद, वस्त्र यानी कपड़े, श्वेत वस्त्राणी। क्या मेरे, क्या मेरे श्वेत वस्त्र धुले हुए हैं? तो माता कहेंगी आम, कहेगा कहेंगी हाँ, तो पुत्र कहेगा धन्यवाद, thank you mummy, thank you करते हैं ना आज, धन्यवाद। माता कहेगी परम किमर्थम, लेकिन किस लिए, परम किमर्थम, लेकिन किस लिए पूछ रहे हो, लेकिन किस लिए पूछ रहे हो, क्योंकि माता है वो अपने पुत्र से बात कर रही हैं, तो पुत्र के लिए तुम शब्द का प्रयोग करेंगी, तुम का भाव उसके अंदर छुपा हुआ है, तो जो पूछने वाला होता है वो मध्यम पुरुष की क्रिया का प्रयोग करेगा, और भाई बड़ा है तो वो निश्चित ही उससे तुम कहेगा, आप तो कहेंगे नहीं, तो कहेंगे परम किमर्थम, लेकिन किस लिए पृच्छसी पूछ रहे हो, नहीं किस लिए पूछ रहे हो। तो पुत्र कहेगा स्वः मम, कल मेरे विद्यालय से का विद्यालय के छात्राः छात्र, कल मेरे विद्यालय के छात्र गमिष्यन्ति जाएंगे, किसके लिए, धावन प्रतियोगिता के लिए। तो यहां हम लिख देंगे धावन प्रतियोगिता, यही प्रतियोगिता, यही प्रतियोगिता के लिए गमिष्यन्ति जाएंगे। स्वः मम विद्यालय, कल मेरे विद्यालय के छात्र धावन प्रतियोगिता यही गमिष्यन्ति, धावन प्रतियोगिता के लिए जाएंगे। ठीक है, आगे कहते हैं माता ततः, अच्छा तो फिर पुत्र कह रहा है अहम अपि, मैं भी धावन प्रतियोगिता यही, मैं भी धावन प्रतियोगिता के लिए। अब अहम के साथ में कौन सी क्रिया आएगी? आमी वाली, क्योंकि अहम उत्तम पुरुष का कर्ता केवल एक ही होता है, अहम उत्तम पुरुष एक वचन का, और उसके साथ में क्रिया आ गई हमारी गमिष्यामि, मैं भी प्रतियोगिता के लिए जाऊंगा। तो यहाँ लिख देंगे हम गमिष्यामि, ठीक है। माता किम प्रतियोगितायाम, क्या प्रतियोगिता में, अब प्रतियोगिता याम लगा है ना, इसीलिए मैं का अर्थ जोड़ दिया हमने, सप्तमी विभक्ति में याम लगता है आकारांत शब्दों में। क्या प्रतियोगिता में श्वेत वस्त्राणि, क्या प्रतियोगिता में श्वेत वस्त्राणि अनिवार्याणि, क्या अनिवार्य है? अनिवार्याणि। तो पुत्र कहेगा आम, हाँ, ठीक है। लेकिन बच्चे श्वेत वस्त्र पहन तो लेते हैं, सफ़ेद कपड़े पहन तो लेते हैं, लेकिन मम्मी ने इसीलिए पूछा कि, कि क्या श्वेत वस्त्र बिल्कुल अनिवार्य ही है, इसीलिए पहन के जा रहे हो या अपने मन से? तो उसने कहा हाँ है, तो फिर पहन जाओ, कोई बात नहीं, क्योंकि सफ़ेद कपड़ों को अच्छे से बढ़िया करके लाते हैं, है ना। तो अब चलते हैं अगले संवाद पर। उचितम यानी उचित, कुर्याम यानी करना चाहिए, है ना। आ, आगे लिखा है इसमें दूषितम यानी दूषित, जानंती यानी जानते हैं, कुर्वन्ति यानी करते हैं, ठीक है। अच्छा, अब इसके बाद में अब हम शुरू करते हैं अपना संवाद पढ़ना, जिसमें पुत्र पिता से कहता है, पिता यानी पिताजी, पश्यन्तु पश्यन्तु तत्र, देखो देखो वहां, पश्यतु पश्य, पश्यतु आना चाहिए, क्योंकि भाई अगर दोनों माता पिता से कह रहे हैं तब तब भी पश्यतः आएगा, भाई पश्यन्तु बहुवचन के लिए आता है, अगर पिताजी के लिए कह रहे हैं तो पश्यतु आना चाहिए, क्योंकि पिता एक वचन है। पुत्र कह रहा है पश्यतु पश्यतु तत्र, वहां वहां देखो, वहां देखो। पिता कहते हैं कुत्र, कहाँ? तो पुत्र कहेंगे कथम, किस प्रकार जनाः लोग नद्या जलम, नदी के जल को कुर्वन्ति कर रहे हैं, नदी के जल को कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? देखो क्या कर रहे हैं, कपड़े धो रहे, कचरा डाल रहे, दुनिया की चीजें कर रहे हैं। तो यह क्या हो जाएगा? दूषितम, दूषितम कुर्वन्ति। देख कथम जना, किस प्रकार से लोग नद्या जलम, नदी के जल को दूषितम कुर्वन्ति, दूषित कर रहे हैं। तो पिता कहेंगे तत्र दृष्ट्वा, वहां देखकर कहेंगे आम, हाँ, पुत्र एतत् तु, ये तो न, नहीं, क्या करना चाहिए? कोरिया, ये तो नहीं उचित है। कहते हैं पिता कह रहे हैं आम, एतत् तु न उचितम, ये तो उचित नहीं है।
ये तो उचित नहीं है। तो पिता पिता फिर से कहेंगे परम किम, लेकिन क्या, लेकिन क्या करें, लेकिन क्या करें, तो यहां आ जाएगा कुर्याम, लेकिन क्या करें, है ना, लेकिन क्या करें, क्योंकि मानते नहीं है ना लोग, ये तो सही बात है। तो आगे कहेंगे, पुत्र कहेगा किम ते ना, क्या ये नहीं जानन्ति, क्या ये नहीं जानते हैं, किम ते ना जानन्ति ईदृश कर्म ना उचितम, क्या ये नहीं जानते कि इस प्रकार का कर्म, इस प्रकार के काम उचित नहीं है। तो पिता कहेंगे जानन्ति ते, जानते हैं वे, वे सब जानते हैं कि हमें इस प्रकार से नदी को गंदा नहीं करना चाहिए। पुत्र कहेगा तत् किमर्थम, तो फिर किस लिए, ते इत्थम, तो फिर ये किस लिए ये इत्थम ये सब करते हैं, कुर्वन्ति, तो फिर ये सब क्यों कर, करते हैं, ये बताओ, जब जानते हैं सब तब भी क्यों करते हैं। ये तो सही बात है, सभी को पता है कि नहीं करना चाहिए, नदियों को दूषित नहीं करना चाहिए, लेकिन फिर भी ले जाके हर चीज़ नदी में ही जाती है। यमुना को आगरा में देखिए नाले की तरह दिखती है। एक बार हम हमारा जाना हुआ आगरा, तब हम उसके पास से निकले, ताजमहल देखने के लिए जा रहे थे, तो भाई पुल से, भाई पहली बार गए थे आगरा उस, उस टाइम पे, तो नहीं पता था कि कहाँ से निकल रहे हैं। तो भाई हमारा हमारा जो ऑटो था निकल रहा था वहाँ से, तो देखा तो अजीब सी बदबू आई वहाँ से, बिल्कुल यथार्थ बात बता रहे हैं, बदबू जैसी आई, तो ऐसे ब्रिज जैसा तो बना ही था। और देखा, हमने कहा देखो ये क्या है, तो ऑटो वाले ने कहा ये यमुना है। मतलब देख के दुख हो गया, नाले की तरह बिल्कुल, बताइए काला जल। अब सोचिए, तो इस प्रकार से जानते हुए भी बोले जानन्ति ते, सब जानते हैं, वे जानते हैं। तो पुत्र कहता है तो फिर किमर्थम इत्थम कुर्वन्ति, तो फिर क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि ते देखिए हमारा कौन सा प्रथम पुरुष बहुवचन का करता है, तो यहाँ पे क्रिया भी प्रथम पुरुष बहुवचन की आई है। यहाँ पे भी देखिए ते हमारा कैसा है, बहुवचन का करता है प्रथम पुरुष का, तो क्रिया भी हमारी कौन सी प्रथम पुरुष बहुवचन की आ गई। तो पिता चिंत्यति, अब पिता सोचते हैं, पिता सोचने लगते हैं, क्या कर सकते हैं, सोच ही सकते हैं, कहने के लिए तो पता तो सभी को है कि नहीं करना चाहिए, फिर भी करते हैं। अब यहाँ देखिए ये कोई बेटी है, कंप्यूटर पे काम कर रही है, ये मम्मी है। अब देखते हैं क्या होता है, क्या बातचीत हो रही है आपस में। करोशी यानी करती हो या कर रही हो, संगणके, संगणके यानी संगणक में, संगणक किसको कहते हैं, कंप्यूटर को, है ना, सही तरह से गणना करने वाला, सम यानी अच्छे प्रकार से, गणक यानी गणना करने वाला, संगणक कंप्यूटर को कहते हैं। संगणके यानी कंप्यूटर में, आगच्छ यानी आओ, संलग्ना यानी लग्न हो, उसमें लगी हुई हो, पठनस्य यानी पठन का, पढ़ने का, ठीक है। माता कहती हैं अनुजे अनुजे यानी अनुजा अनुजा अपनी पुत्री को बुलाती हैं, तो अनुजा कहेगी आम हाँ, तो माता कहेंगी शीघ्रम शीघ्र क्या करो, आगच्छ आओ, शीघ्र आओ। अब यहाँ पे क्योंकि माता किसको बुला रही हैं, अनुजा को बुला रही हैं, तो भाई किस बुलाने वाले को भाई तुम ही कहेंगी ना अपने बच्चे को, तो कौन सा आएगा, मध्यम पुरुष की क्रिया आएगी। तो इसलिए यहाँ पे आगच्छ कौन सी क्रिया आई है, लोट लकार में, लट में नहीं, लट में और लिट में तो सी लग जाता है, और लंग लकार में केवल विसर्ग आ जाता है क्रिया में। लोट लकार के मध्यम पुरुष में जो क्रिया है वो अपने मूल रूप में रहती है, मध्यम पुरुष एक वचन के लिए, मध्यम पुरुष और एक वचन के लिए, ठीक है। तो उन्होंने क्या कहा, शीघ्रम आगच्छ, शीघ्र आओ, जल्दी आओ, तुम जल्दी आओ, तुम छुपा हुआ है इसमें नहीं स्पष्ट दिखाई दे रहे, लेकिन भाव तो निकल रहा है कि तुम जल्दी आओ। तो अनुजा कहेगी आगच्छामि, आगच्छामि मातः, आती हूँ माता। माता कहेंगी किमर्थम विलंबम, क्यों विलंब करोशी, कर रही हो। ये भी हमारा लोट किसकी है, ये तो हमारा लट लकार की है, लेकिन है कौन सी, मध्यम पुरुष की। मध्यम पुरुष का जो प्रश्न पूछता है या पहली बात कहता है उसके लिए प्रयोग करते हैं। तो माता कह रही हैं किमर्थम विलंबम, क्यों विलंब करोशी कर रही हो, क्यों विलंब कर रही हो, क्यों देर कर रही हो। तो अनुजा कहेगी अहम, मैं किंचित कार्यम करोमि, मैं कुछ काम कर रही हूं। किस पर, बोले संगणक पर। किस पर, संगणक पर। तो यहां आ जाएगा हमारा संगणके, मैं स, अहम संगणके किंचित कार्यम करोमि, मैं संगणक पर कुछ काम कर रही हूं। तो माता कहेंगी त्वम सर्वदा एव, तुम हमेशा ही संगणक पर भवसी, संलग्न अब होती हो। कह रहे हैं तुम हमेशा ही कंप्यूटर पर होती हो, क्या संलग्न होती हो, तो लगी हुई होती हो, उसी में लगी रहती हो, है ना। बच्चे कभी पाठ भी पढ़ते हैं और फिर कभी कभी क्या होता है, गेम भी खेलने लगते हैं उसी में। तो वो कह रही हैं, माता कहती हैं तुम हमेशा ही संगणक पर लगी रहती हो, कदा पठसी, कब पढ़ोगी। तो अनुज कब पढ़ती हो, तो अनुजा कहती है संगणकेन अहम, संगणक के द्वारा ही मैं एव कार्य करूंगी, ही कार्य करती हूँ। मैं सड़क में कंप्यूटर के द्वारा ही पठन का कार्य करूंगी, मैं पढ़ने का कार्य कर रही हूँ। तो ये हो जाएगा पठनस्य कार्यम करोमि, मैं संगणक के द्वारा ही, मैं कंप्यूटर के द्वारा ही पढ़ने का काम कर रही हूँ। माता कहती ए तथा, ऐसा क्या? उन्होंने कहा हाँ ऐसी बात है।
तो इस तरह से माता और पुत्री का ये संवाद हुआ पूरा। अब अगले चलते हैं हमारे चतुर्दश बल, जिसमें लिखा है त्वया यानी तुम्हारे द्वारा, अहम यानी मैं, चिंत्यसी चिंता करते हो, गच्छसी जाते हो, भ्रमणा भ्रमणार्थम यानी घूमने के लिए। ठीक है, समीर, समीर और अनुपम दो मित्र हैं, आपस में बातें कर रहे हैं। क्या कहेंगे? किम त्वम प्रातः, क्या तुम प्रातः हर दिन, हर दिन सुबह गच्छसी जाते हो? क्या तुम प्रातः हर दिन, तुम हर दिन सुबह जाते हो? किसके लिए? भ्रमणार्थम, घूमने के लिए। क्या तुम हमें, क्या तुम प्रतिदिन घूमने के लिए जाते हो? प्रातः सुबह जाते हो। तो यहाँ आ जाएगा भ्रमणार्थम, भ्रमणार्थम गच्छसि। तो अनुपम कहेगा आम आम, हाँ हाँ बिल्कुल। समीर कहेगा प्रा, प्रातः कति वादने, प्रातः कितने बजे जाते हो? तो अब कौन से आएगा इसमें हमारी गच्छसी, क्योंकि मध्यम पुरुष की भाई वो प्रश्न पूछ रहा है ना मित्र से, तुम का भाव इसमें छुपा हुआ है कि तुम कितने बजे जाते हो। तो प्रातः कति वादने गच्छसी, प्रातः कितने बजे जाते हो? तो अनुपम कहेगा पंचवादने, पांच बजे। समीर कहेगा किम तुम एकाकी एव गच्छसि, क्या तुम अकेले ही जाते हो? तो अनुपम कहेगा ना, नहीं, गच्छामि जाता हूं। अब ये उत्तम पुरुष का कर्ता लिखा है तो इसका कर्ता क्रिया उत्तम पुरुष की लिखी है, तो कर्ता कौन सा आएगा? उत्तम पुरुष का। तो उत्तम पुरुष का एक वचन कौन सा होता है? अहम। तो यहां लगा देंगे अहम, यानी मैं, पित्रा सह पिता के साथ, गच्छामि मैं पिता के साथ जाता हूं। तो आगे देखिए, आगे समीर कहता है किंचित चिंतयति, कुछ सोचने लगता है। अनुपम कहेगा त्वम किम, तुम क्या, चिंतयसि, तुम क्या सोच रहे हो? त्वम लिखा है, सी आ गई, क्योंकि यहाँ पे वो चिंता करता है, कुछ सोचने चिंतन करने लगता है। तो यहाँ पे अनुपम कहेगा त्वम किम, तुम क्या, चिंतयसि सोच रहे हो। त्वम मध्यम पुरुष का है तो चिंतसी क्रिया भी कौन सी आ गई है? मध्यम पुरुष की। तो यहाँ आ जाएगा चिंतयसि, तुम क्या सोच रहे हो। ठीक है, तो समीर कहेगा अहम चिंतयामि, मैं चिंतन कर रहा हूं कि अद्यतः आज से अहम अपि मैं भी गच्छामि, मैं भी जाऊं, मैं भी चलूं, मैं भी जाऊं। तो अनुपम कहता है एतत्तु अतिशोभनम, ये तो बहुत अच्छी बात है। समीर कहता है किम अहम अपि, क्या मैं भी, किसके साथ? कहेंगे त्वया साथ, तुम्हारे साथ। तो यहाँ आ जाएगा त्वया सह उद्यानम गच्छामि, क्या मैं भी तुम्हारे साथ उद्यान चलूं? तो अनुपम कहेगा आम आम, हाँ हाँ बिल्कुल चलो साथ साथ, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी बात है, मित्र मिल जाए तो, तो फिर घूमने का मजा ही अलग हो जाता है, कितनी बातें होती हैं, खत्म, अनलिमिटेड, स्टॉप ही नहीं होती हैं। चलिए अंतिम है ये हमारा संवाद वाला, तो देख लेते हैं। पंद्रवा है प्रसार्य यानी फैलाकर, कुत्र कुत्र यानी कहाँ, पश्यतु यानी देखो, मेघई यानी मेघों के द्वारा, चलाव यानी चले।
ठीक है, सुमित, अब सुमिता है और ये कौन है, अंकुश होना चाहिए यहाँ पे, अंकुश, हाँ देखिए अंकुश, ठीक है, सुमिता, अंकुश और पितामह। यहाँ पे सुमिता जा रही है, अंकुश जा रहा है और पितामह यानी दादाजी हैं साथ में, ठीक है। यहाँ पे एक लड़की एक लड़का, अब लड़की लड़के जैसे दिख रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, लड़कियां भी आजकल पैंट शर्ट पहनती हैं, सो अब हम भी तो पहने हैं, है ना। <laughs> इसका मतलब ये थोड़ी ना कि लड़के हो गए। तो सुमिता, अंकुश और पितामह, ये तीन लोग हैं, आपस में बातचीत होगी तो क्या हो रही है। सुमिता कहेगी अहो अरे शीतल पवनः बहती, शीतल यानी ठंडी हवा बह रही है, ठंडी हवा बह रही है। अंकुश कहता है हाँ, आकाश, आकाश युक्त आशीत, युक्त है, आकाश युक्त है, किससे युक्त है, युक्तेन, युक्त के योग में क्या आता है, मेघ, तृतीया विभक्ति आती है, तो मेघई। तो कह रहे हैं किसके युक्त, किससे युक्त है, कहेंगे मेघई, मेघों के द्वारा यानी बादलों के द्वारा। आम हाँ, आकाश मेघ युक्त आसीत, आकाश तो मेघ से युक्त है। सुमिता कहेगी हाँ हाँ। तो पितामह कहेंगे शीघ्रम शीघ्रम, जल्दी जल्दी, अब जल्दी जल्दी क्या करो, चलावह, चलो जल्दी जल्दी चलो, क्योंकि अब जल्दी जल्दी चलने की बात कर रहे हैं ना, तो अब यहाँ पे भाई आवह कैसे आया, क्योंकि यहाँ पे वो एक नहीं है, दो नहीं है, बहुत सारे लोग हैं, इसीलिए तो कहेंगे शीघ्रम शीघ्रम, जल्दी जल्दी चलावह। तो सुमिता कहेगी आम हाँ पितामह, हाँ, उनने कहा क्योंकि मेघों से युक्त है, हवा चल रही है, तो उन्होंने कहा शीघ्र शीघ्र चलो, क्योंकि अब हम सब, उन्होंने कहा चलो जल्दी जल्दी चलें सब। तो सुमिता कहेगी आम हाँ पितामह, हाँ दादाजी, लेकिन सहसा अचानक ही तस्याह दृष्टि, उसकी दृष्टि मयूरस्य ऊपर ही पतती, लेकिन सहसा ही जो सुमिता थी उसकी दृष्टि मोर के ऊपर पड़ती है। तो अंकुश कहेगा पितामह पितामह, पिताजी, वो दादाजी दादाजी, तत्र, तो वहां क्या करो, देखो, वहां देखो। तो यहाँ आ जाएगा हमारा पश्यतु तत्र, वहां देखो, वहां देखो। तो उन्होंने अब दादाजी क्या कहेंगे, कुत्र कुत्र, कहाँ कहाँ। तो अब देखिए तो यहाँ क्या आ जाएगा, कुत्र कुत्र, क्योंकि उत्तर में अंकुश कह रहा है ना कि तत्र तत्र वहां, तो उनने पितामह ने पूछा कुत्र कुत्र, कहाँ कहाँ, तो अंकुश कहता है तत्र तत्र, वहां वहां। तो सुमिता कहेगी तत्र वहां देखो, मयूर पक्षान, जो मोर है पंखों को क्या करके प्रसार्य, फैला करके, नृत्यति, फैला करके प्रसार्य नृत्यति, फैलाकर नाच रही है। तो देखो, तो पितामह कहेंगे आम, हाँ, मयूर तदा नृत्यति, हाँ मोर तब नाचती है जब आकाशः मेघयुक्त भवति, जब आकाश मेघों से युक्त होता है तब जरूर मयूर जो मोर है वो नाचती है। तो लीजिए इस तरह से ये हमारा संवाद का इसके साथ में पाठ हो जाता है पूरा। अच्छा, थोड़ी सी ध्यान देने योग्य बात, बातें जो लिखी हुई हैं पाठ में वो क्या है कि संवाद दो या दो से अधिक लोगों में होता है। अकेला एक कोई ऐसा नहीं है कि अकेले ही संवाद है कि खुद ही बोल रहा है खुद ही उत्तर दे रहा है, ऐसा नहीं होता है। संवाद को भली भांति पढ़ना जरूरी है और उसके अभिप्राय को जानना अनिवार्य है। मंजूषा में दिए शब्दों के अर्थों का ज्ञान भी होना चाहिए और रिक्त स्थानों की पूर्ति के बाद संवाद को एक बार अवश्य पढ़ना चाहिए, ऐसा करने में त्रुटि नहीं होती है। यानी एक बार पूरा भरने के बाद पढ़ लो कि हाँ सही अर्थ आया या नहीं आया। तो इस तरह से ये वीडियोस आपको हमारी Magnet Brains वेबसाइट पे भी मिल जाएंगे, उस पर यूट्यूब पे तो हैं ही। आपको गूगल टैब पे जाना है, लिखना है magnet brains dot com, enter करते हैं वेबसाइट पेज ओपन हो गया। यहाँ पे class 7 को क्लिक किया तो यहाँ पे class 7 के सब्जेक्ट्स आ गए। यहाँ पे व्याकरण पे क्लिक किया तो व्याकरण के आ जाएंगे, एनसीईआरटी पढ़ना है तो एनसीईआरटी पे चले जाइए। यहाँ वीडियोस की लिस्ट आ जाएगी कि चैप्टर में कितने कितने video बने हुए हैं, तो उनके पार्ट्स आपको एक ही जगह मिल जाएंगे। क्लिक करेंगे ओपन हो जाएगा video. इस तरह से लाइक कीजिए हमारे चैनल को, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिए, बताइए बच्चों को, जिससे कि उन सब वो सब भी फ्री में एजुकेशन मिल रही है तो वो लोग भी पढ़ के उनका भी कुछ बेनिफिट हो। ठीक है, तो मिलते हैं Next video में, तब तक के लिए।